Hello students, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स की बहुत क्वेरीज आ रही थी कि मैडम POLITICAL SCIENCE, हिंदी और जो है हिस्ट्री का जो है QUESTION BANK लेकर आइए। तो हिंदी का हम दोनों ही पेपर आपके अपलोड कर चुके हैं, फर्स्ट पेपर भी और सेकंड पेपर भी, QUESTION BANK भी अपलोड कर चुके हैं और 2022 में जो पेपर हुआ था और 23 में जो पेपर हुए थे वो भी आपके लिए अपलोड हो चुके हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि 2021 का भी दीजिए, तो आपको बता दें कि 20 में और 21 में जो पेपर हुए थे वो एमसीक्यूज बेस हुए थे। अगर आपको कोई पेपर दे रहा है तो वह भ्रमित कर रहा है कि 20-21 का आपको पेपर अगर मिल रहे हैं, क्योंकि वहाँ पर थ्योरिकल पेपर नहीं हुआ था, एमसीक्यू बेस पेपर हुआ था। अब एक क्वेरीज और है स्टूडेंट्स की कि जो 15 जो हमारे एमसीक्यूज आते हैं तो वो जो 20-21 में एमसीक्यूज हुए थे वो पेपर आप करा दीजिए। तो आपको बता दूँ कि मैंने जो है सॉल्विंग डाली हुई है, 20 और 21 में सॉल्व करवा के अपलोडेड किए हुए हैं, उनको भी आप देख लीजिए। आपकी एक ही प्लेलिस्ट नहीं है, 2 से 3 प्लेलिस्ट बनी हुई हैं थर्ड ईयर की। ओनली मैंने थर्ड ईयर की काफ़ी कंटेंट मैंने अपलोड किया हुआ है, एक बार आप ज़रूर चेक करें, विजिट ज़रूर कर लें प्लेलिस्ट में जाकर, बहुत कंटेंट है और आपके लिए बहुत ही यूज़फुल है। तो हिंदी मिरर आपकी इतनी हेल्प कर रहा है, तो आप भी हिंदी मिरर को मोटिवेशन देने के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आप एक लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेट होते हैं और मोटिवेशन हमें मिलती है। अभी यहाँ पर आपको बता देते हैं कि शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपके शेयर करने से सभी स्टूडेंट्स तक ये QUESTION BANK पहुँचेगा जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि SRI DEV SUMAN UNIVERSITY के वैसे बहुत स्टूडेंट्स हमसे कनेक्टेड हैं। तो 17 के आपके हो चुके हैं, आपके परिवार के ऐसे ही कनेक्टेड रहिए और बढ़ते रहिए हिंदी परिवार के साथ। यहाँ पर आपको बता देते हैं लोक प्रशासन के तब तत्व, POLITICAL SCIENCE paper second, अभी बैक टू बैक मैं पेपर अपलोड करूँगी, फर्स्ट भी और सेकंड भी। BA third year QUESTION BANK, पहला प्रश्न था लोक प्रशासन की परिभाषा देते हुए उसके क्षेत्र प्रकृति की विवेचना कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, जो इम्पोर्टेंट है वो भी साथ के साथ आपसे डिस्कस करते हुए चलेंगे। लोक प्रशासन व निजी प्रशासन में अंतर स्पष्ट करते हुए इनकी समानता, यहाँ पर समानता होगा, समानताओं की जो है विवेचना कीजिए। वर्तमान में लोक प्रशासन व निजी प्रशासन के मध्य बढ़ते अंतर को स्पष्ट करना है। तो यहाँ पर जो वर्तमान में लोक प्रशासन है और निजी प्रशासन है, इसमें ये बढ़ते हैं, बढ़ते अंतर को स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास प्रशासन क्या है, इसकी उत्पत्ति के बारे में समझाइए। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये वाला प्रश्न भी आपका। विकास प्रशासन जरूर पढ़ के जाइएगा, 99 आप मान के चलिए विकास प्रशासन में से आपका क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा।
विकास प्रशासन की महत्वपूर्ण विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। विकास प्रशासन के लक्ष्य एवं तत्वों का विवेचन कीजिए। आप देखें, विकास प्रशासन से संबंधित ही मेरे यहाँ पर आपको तीन प्रश्न दे दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगठन की परिभाषा दीजिए तथा संगठन के प्रमुख सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। मेरा QUESTION BANK देखने से पहले आप प्लीज़ प्रीवियस क्वेश्चन पेपर जो मैंने अपलोड किए हैं POLITICAL SCIENCE के, फर्स्ट पेपर भी अपलोड किया है और सेकंड भी, और दोनों ही बाईस भी और तेईस भी दोनों मैंने अपलोड किए हैं, उनको पहले देखिएगा कौन-कौन से प्रश्न वहाँ पर रिपीट हो रहे हैं। एक नोटबुक बनाइए, वहाँ पर क्वेश्चंस लिख लीजिए, क्योंकि आपको जब पता चल जाएगा कि एक आपको क्यों कौन सी दिशा में जाना है, कौन से प्रश्न आपको तैयार करने हैं, तो डेफिनेटली आप फिर जल्दी कवर कर पाएंगे। और ईयरली की काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि जो हमने डेट शीट अपलोड की है वहाँ पर स्क्रॉल नहीं हो पा रहा है, तो मैं कोशिश करूँगी कि आप तक जो है, अ, डेट शीट भी, अ, पहुँचाने की। लेकिन अगर आप खुद से वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं तो खुद से वेबसाइट से डाउनलोड करके आप उसको देख लीजिए। चलिए, पता नहीं कैसे स्क्रॉल नहीं हुआ है, हो जाता है कभी-कभी। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। असंगठन के मूल आधार क्या हैं, संक्षिप्त उल्लेख कीजिए। मुझे लगता है जो प्रीवियस आपका क्वेश्चन पेपर है वहाँ पर भी ये प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, औपचारिक संगठन एवं अनौपचारिक संगठन को समझाइए। नौकरशाही से आप क्या समझते हैं, इसके गुण व दोषों को बताइए और इसके जो नौकरशाही के प्रकार हैं उनका भी आपको वर्णन तैयार करना है प्रकारों का। तो दो चीज़ें हो गई, एक इसकी परिभाषा भी कर लीजिए, इसका अर्थ कर लीजिए, गुण व दोष कर लीजिए और इसके प्रकार भी। इम्पोर्टेंट प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है, एक बार शॉर्ट में आया है और एक बार लॉन्ग में आया है, तो इस बार भी 99 चांसेस हैं कि ये प्रश्न आपका बन सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशासन में प्रशिक्षण का क्या महत्व है, भारत में लोक सेवाओं के प्रशिक्षण को समझाइए। भर्ती की आदर्श प्रणाली की विशेषताएं बताइए। भर्ती से संबंधित भी प्रश्न जो है मैंने देखे हैं, प्रवेश प्रश्न आपके जो है काफ़ी पूछे गए हैं भर्ती से संबंधित, तो भर्ती वाला जो टॉपिक है उसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक सेवा में पदोन्नति की विभिन्न जो प्रविधि हैं उनका संक्षिप्त वर्णन कीजिए। और मुझे लगता है लोक सेवा से संबंधित काफ़ी स्टूडेंट जो तैयारी भी करते रहते हैं तो उनको कहीं ना कहीं इस बात की नॉलेज भी होगी कि ये लोक तत्व क्या होते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपके नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, प्रशिक्षण से संबंधित प्रशिक्षण के अर्थ उद्देश्य समझाइए और इनका वर्णन भी करना है, उद्देश्यों का और अर्थ का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखिए, चाहे उद्देश्य समझाइए या वर्णन कीजिए, एक ही बात है, है ना। आगे है आपका सॉरी, यहाँ पर प्रकार प्रकार पूछे गए, जैसे वहाँ मैंने प्रकार नहीं डाले थे और दोबारा डाले हैं प्रकार, तो यहाँ पर भी प्रशिक्षण के प्रकार जरूर कर लीजिएगा। प्रश्न ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर है टिप्पणी। टिप्पणी का मतलब शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, तो लोक से लेखा समिति पूछा जा सकता है, प्राकलन समिति, लोकपाल, लोकायुक्त, चारों में से एक से दो जरूर आएगी, ठीक है, जरूर तैयार करके जाइएगा। बजट का प्रश्न भी जरूर आएगा। बजट से आप क्या समझते हैं, बजट निर्माण के महत्वपूर्ण सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। बजट में लेखा परीक्षण व लेखांकन के संदर्भ में निबंध लिखिए। दोनों ही प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, करके जरूर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक वित्तीय प्रशासन में लेखांकन व परिशिक्षण के महत्व को समझाना है, बजट के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। अब यहाँ पर देखिए बजट से संबंधित तीन क्वेश्चन आप तक पहुँच चुके हैं, तो इनको आप तैयार कर लीजिए। अब आते हैं पोस्ट कार्प। पोस्ट कार्प का प्रश्न रिपीटेड प्रश्न है, जरूर करके जाइएगा। हो सकता है इस बार भी ये रिपीट हो जाए, दो बार से रिपीट हो रहा है। लोक प्रशासन के पोस्ट कार्प की व्याख्या करनी है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकपाल मैंने भी आपको ऊपर भी बताया था, यहाँ मैंने टिप्पणी में दिया है, ये लोकायुक्त टिप्पणी में दिया है, इनके लॉन्ग क्वेश्चन भी आपके बन सकते हैं। लोकपाल का मैंने देखिए, लोकपाल और लोकायुक्त प्रशासनिक भ्रष्टाचार पर कैसे नियंत्रण कर सकते हैं, विस्तार पूर्वक समझाइए। इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं वो रैंडमली पूछे जाते हैं, तो हो सकता है लोकपाल और लोकायुक्त को पढ़ के जरूर जाइएगा। यहाँ से प्रश्न आपका 99% बनेगा। ज़्यादातर आप मेरे प्रश्नों पर ना फोकस करके जो मैं टॉपिक आपको बताती हूँ कि इन टॉपिक को ज़रूर कवर कीजिए, तो इनका कुछ भी मत छोड़ा कीजिए। हो सकता है क्या पूछ लें, हो सकता है मैं प्रकार बताऊं आपसे उद्देश्य पूछ लें, मैं उद्देश्य बताऊं तो आपसे प्रकार पूछ लें। वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि आप तक मैं अच्छे प्रश्न पहुँचाऊँ और वो डेफिनेटली आए। और आपका third year है, फर्स्ट सेकंड ईयर का जो आपका एक्सपीरियंस है वो अच्छा ही रहा है, तभी आप लोगों की इतनी क्वेरीज भी आ रही हैं और आप अभी तक बने हुए भी हैं हिंदी मिरर के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकपाल क्या है, इसके प्रमुख विशेषताओं पर चर्चा कीजिए। ठीक है, तो वैसे टिप्पणी मैंने टिप्पणी में भी आप जितना भी है सब पढ़ लीजिए और ये दोनों क्वेश्चन एक दूसरे से मैच कर रहे हैं, इस तरह से प्रश्न बन सकता है, टिप्पणी की तरह भी बन सकता है। चलिए बने रहिए आप भी हिंदी मिरर के साथ। एक लाइक कर दीजिए फटाफट, आप शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स को, और अभी तक कनेक्टेड नहीं हुए हैं तीन साल से अभी तक, तो तीसरे साल में तो हो ही जाइए।